माइक नमबर एक से सवाल करिए माइक तो सारे इनसानों के लिए अदल भी एक होता है बहुत अच्छा सवाल बहुत अच्छा सवाल है कि ये किदर का मुसल्मानों को माफ करता हिंदू को नहीं माफ करता है मैंने अब से कहा कि जो इनसान नाम का मुसल्मान है उसका नाम मुम्मद अब्दुल्ला जाकिर है तो वो खाफी नहीं जन्नत में जाने के लिए मुस्लिम का मतलब वो इनसान जो अमन हासिल करता है अपने खोईश अपने मर्जी से खुदा के अहकामात पे अमल करने के बाद जो इनसान अपने मालिक के अहकामात पे अमल करता है वो सच्चा इनसान है वो नाम का क्या है उसका कोई लेना देना नहीं यहां मैं कह रहा हूँ कि जो इनसान अल्ला के इलावा किसी के साथ शिर कर रहा था आज शिर करना छोड़ दिया आज उसके गुना माफोंगे चाहे कोई भी हो आप भी आप भी अगर कहते हैं कि मैं शिरकन ना छोड़ दूँगा अल्ला के इलावा किसी और की अबादत नहीं करूँगा जो हिंदू मदब के किताब में लिखा है और मैं मानूँगा आखरी पेगंबर मुहम्मद सल्लाव सल्म में चाहे आप इसाई है च एक लिकिन मालिक का कहना नहीं मानेंगे तो मालिक कैसा माफ करेंगा मिसल के तौर पे एक एगजामनेशन होता है टीचर सारे तालिप इल्म के लिए बराबर है टीचर एक साल के लिए सारे तालिप langーム सारे स्टुडिंश्ट को सिखाता है बराबर लेकिन examination में जो teacher पूरे साल बर सिखाता है जो तालिब इल्म वो teacher के सिखाय और मुताबिक examination paper में लिखता है वो पास हो जाएंगा जो तालिब इल्म teacher जो सिखाता उसके खिलाफ काम करता है तो teacher क्या उसको पास करेंगा जाएंगा वो हिंदू, मुस्लिम हो, ईसाई हो जो teacher सिखाता है उसके उपर वो तालिब इल्म उसके मताबिक इंत्यान देता है वो पास होगा आपका मालिक, हमारा मालिक एक है सारी किताबों में लिखा है हिंदु मजब की किताब में, यहुद मजब की किताब में, इसाय मजब की किताब में, इसलाम मजब की किताब में, सिख मजब की किताब में, के मालिक एक है, मालिक के इलावा किसी की अबादत नहीं करना चाहिए, खुदा के इलावा किसी की अबादत नहीं करना चाहिए, कल मै मालिक का कहना मानेंगे, आपका नाम कुछ भी हो, मोहन हो, कुछ भी हो, शंकर हो, या अब्दुल्ला हो, अगर आप मालिक का कहना मानेंगे, तो आप सच मुछ उस मालिक के बंदे है, अगर आप मालिक का कहना मानेंगे, तो आपके गुना माफ हो जाएंगे, तो यह अर्बी म कह रहा हूँ कि मुस्लिम तो लोग को ये लफ से नफरत है अगर नफरत है तो मैं मुस्लिम लफ को निकालता हूँ मैं ये कहता हूँ जो भी इनसान अपने मालिक का कहना मानता है उसे अर्बी में कहते है मुस्लिम लेकिन आपको मुस्लिम शब से नफरत है मुस्लिम शब को न किसी की पूजा नहीं करना चाहिए वो इंसान के गुना वो मालिक माफ करेंगा आप अगर मानेंगे खुदाए के आप मानते खुदाए के आप मानते खुदा के इलावा किसी और को पूजना नहीं चाहिए मानते हां के ने मानते आप मानते बुद्परस्ती गलत है आप मानते कि आखरी पैगंबर मुहमद स्लल्हूं सलम है नहीं मानते हैं जैसे सीर्ष संक्तर को पैगंबर बोलते है जैसे साही बाबा को यह समचे पैगंबर होगे यह हर फरिश्ते ऐसे आते गए आपने मेरी पंद्रा तारीकी तकरीर सुनी मुहमद मुझम्हसthing का जिकर मुझाल मुझाल में कासिट लीजिए मेरी तक्रिर मुझम्हस का जिकर मुझम्हसthing का जिकर मुझने के बाउजूद सब मध़भी किताब में लिखा है जा हुआ करिक्पिमश comfortable में अकरिभी किताब में लिखा है भविश वानी मुहम्मद स्थाल्बाइब की आप पढ़ेंगे भविश पुराना पर्वत्री खंड थ्री अद्य थ्री श्लोका 10 से 27 में मुहम्मद स्थाल्बाइब का जिकर है आप कुंटफ सुकता पढ़िए अथरवावेद में लिखा है किताब नमबर 20 हिम नमबर 127 श्लोका नमबर 114 में लिखा है मुहम्मद स्थाल्बाइब के बारे में आप पढ़िए अथरवावेद किताब नमबर 20 अधिया नमबर 21 श्लोका नमबर 6 और 7 में मुहम्मद स्थाल्बाइब का जिकर है मुहम्मद स्थाल्बाइब का जिकर है साम वेद में आहमद गिसलेस नमबर दस में आप अगर पढ़ेंगा अथर्वावेद किताब नमबर आट अधिया नमबर पाँच श्लोका नमबर 60 में महमद सδαwent सिर्फ इससे बिताब्सора इंदों मजब की कई किताब में रिगवेज किताब नंभर वन हम नंब तरटीण वस नंब थी रिगवेज किताब नंब वन हम नंब एटीण वस नंम न Extreme रिगवेज ben बुक नंब लगन अनूस वर्स चार रिखवेद बुकन नंबर हुमनभर ंणर फड़ेद वेक्त के qoसμ तोय याजुर व XL 25 याजुरु एक नवर 20 वर्स 55 याजुरु एक हबनेटीमगे सेवनुखfly 1.' मैं सिर्फ हवाले दे सकता हूँ आपकी किताबों मेंसे इस सिर्फ घंटों तक जिसमें लिखा है मंमस्थियुर्ष विस्टम आखरी प्रा किंबर है आज जो इसलाम कबूल कर रहे है उनको ये समझाओ कि इसलाम धर्म क्या है उनको वो समझ में मेरे भी समझ में नहीं आ रहा है आप ने कहा कि जो लोग इसलाम कबूल कर रहे हैं उन्हें समझाओ इसलाम धर्म क्या है आप नहीं समझे वो लोग समझे इसले तो Islam कबोल किए आप भी समझेंगे तो आप भी कबोल करेंगे ये 10 रोजा Confidence जो था हमारा मकसद था बताने के लिए सारे इंसानों को Islam क्या है ये मीडिया जो Islam को पेश कर रही है ये तोड़ मुडोड के पेश कर रही है हमारा मकसद ही था बताने के लिए सारे इंसानों को इसलाम क्या है अगर आप इसलाम को नहीं अब तक जाने तो बेशक कबूल मत करो जब भी पहचान लेंगे इसलाम को तो इंशालला आप भी शादत देंगे मेरी दौाए अल्ला सुबानाओ टाला से उस मालक से कि आपको हिदायत दे कि आप ये मानें कि अल्ला एक है अल्ला के लावा कोई माबूद नहीं और ममध स्बाइब आखरी पैगमबर है मैं कहुंगा वालिंटियस से कि आपको मेरी डिवी डी दे ममध स्बाइब का जिकर मुक्तलिब मजभी किताबों में उसमें सारे हवाले है और एक हुसूसां तक्रीर है मम्मस अल्लाव सलम का जिकर हिंदू मजभी किताब में सिर्फ हिंदू मजभ में आप उसको देखो और इंशालला आप इस बात को तस्लीम करेंगे आज नहीं तो कल क्या लाइक है उसके इलावा कोई माबूद नहीं और मुम्मस अल्लाव सलम आखरी पेगंबर है हुब दानसे तो किश्टि माएक नमबर तीन मैं कोई खातो हूँ को सवाल करें माएक नमबर तीन से यहाँ पे पाँच बेहने है जिनको शहादा लेना है अगर आप पाँचो का साथ में करा दें मैं जो नहीं चाहता हूँ वो अल्लाव ताहला कर रहा है मुझे किसी ने कहा कल कि शहादा इतने हो रहे क्यों ने आप एलान करो कि एक साथ में दो तो वक्त बचेंगा और लोग आईगे मैंने कहा मैं पुब्लिक में नहीं कहना चाहता हूँ लेकिन माशाला लोग को पता है का वक्त कम है तो पाँचों बहने साथ में मैं के नजिक आगे मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ पाँचों बहनों से क्या कोई भी आप पे जबरदस्ती कर रहा कपूल करने के लिए कोई आप पे दबाव डाल रहा है इसलाम कपूल करने के लिए आप मानते हैं कि खुदा एक है और अल्ला के लावा कोई माबूद नहीं आप मानते के माम्म्म्म्स ल्ल्लाव सल्मा करी पेगंब्र है मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूं कि अब बारी बारी एक बैन अपना नाम कहे अभी आपका नाम कहे और कौन से मज़ब से तालुक रखते उसके बाद मैं साथ में कलमा पढ़ाओंगा आपको मेरा नाम कुसुन पाटिल है मैं इसलाम कबूल करना चाहती है दूसरी बैन अपना नाम फर्मा सकती है मेरा नाम है निर्मला शेलेंद्र गाइकवाण मगर मेरे शोर भी उदर आए कलमा पढ़ने के लिए तो शोर भी आसकते है जो भी भाय अभी वक्त कम है जो भी भाय और भैन इसलाम कबूल करना चाहते वो माइक नमबर वन, टू और त्री पे साथ में आसकते है कीन, चार, पाँच वक्त कम है Recently I suffered a little bit of a BP and I went to the doctor and the first thing he said to me is that stop eating red meat which is again allowed in Islam so I would think that if these things could be harmful to the human body these should not have been allowed by who has created us so if you can clarify me on that you went to a doctor and you said you had high BP yes, doctor said you have red meat yes, so why does Islam allow red meat yes, you know my friend went to a doctor and doctor said you have diabetes, don't have sugar brother why do you have sugar right, why, don't have sugar my friend went to a doctor, doctor said you have diabetes, don't have sugar brother do you have sugar yes, of course why you have sugar, stop having sugar yeah, well we can live on vegetables, easily possible can you live without having sugar can you live without having sugar even vegetarians have sugar brother yeah are you educated yeah, yeah mashallah the problem is that person had a problem with his pancreas yes in the pancreas there are eyelids of linger hand which break down the sugar because my friend had a problem in the pancreas he could not break down the sugar therefore the doctors said don't have sugar right so if you have some problem of red meat you should not have red meat others can have red meat right the Quran says a generous statement Quran says eat what is halal and tayyab for you there's a verse in the Quran eat what is halal and tayyab for you for a person suffering from diabetes sugar is not tayyab so according to the Quran a person having diabetes should have less sugar it's a general statement eat what is halal and tayyab for you that means certain things which is good for others may not be good for you but there are certain things which are bad for everyone alcohol alcohol is bad for everyone it is prohibited for everyone pork is bad for everyone therefore pork has been prohibited for everyone what you realize certain food because of the way your metabolism is made because it's a problem for you doesn't mean that everyone should abstain from it hope the answer to the question